दोस्तों, क्रेडिट कार्ड यूपीआई को लेकर एक बहुत बड़ी गुड न्यूज गुड न्यूज है कि अगर आपके पास एयू स्मॉल फाइनेंस का क्रेडिट कार्ड है तो अब आप उसे यूपीआई में लिंक कर सकते हैं। दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के Rupay Credit Card को यूपीआई में लिंक करने में जो एरर आ रहा था उसे ठीक कर दिया गया है। अब आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के Rupay Credit Card को भी यूपीआई के साथ लिंक कर सकते हैं और यूपीआई पिन बनाकर किसी भी प्रकार का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपके पास एयू स्मॉल फाइनेंस का Rupay Credit Card है तो आप उसे भी यूपीआई से लिंक कर सकते हैं और किसी भी प्रकार का यूपीआई कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि वे कौन-कौन से बैंक हैं जिनका Rupay Credit Card UPI को सपोर्ट करता है। तो दोस्तों, अभी तक जो बैंक है वे इस प्रकार हैं, जैसे आप स्क्रीन पर लिस्ट देख रहे हैं, AU small finance credit card, Axis bank credit card, bank of Baroda credit card, Canara bank credit card, HDFC bank credit card, ICICI bank credit card, Indian bank credit card, Kotak Mahindra bank credit card, Punjab national bank credit card, State bank of India credit card, union bank credit card, Yes bank credit card. तो दोस्तों, इतने सारे बैंकों के Rupay Credit Card को यूपीआई में लिंक हो रहा है। अगर आपके पास इन सारे बैंकों में किसी भी बैंक के Rupay Credit Card है तो आप आसानी से यूपीआई में लिंक करके किसी भी प्रकार का यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड से। तो दोस्तों, क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से लिंक करने के लिए आप जो यूपीआई ऐप में लिंक करेंगे, जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, अमेजन, इनमें जो मोबाइल नंबर दिए होंगे, जिस मोबाइल नंबर से आप यूपीआई ऐप बनाए होंगे वही मोबाइल नंबर आपके क्रेडिट कार्ड में भी लिंक होना चाहिए। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे Rupay Credit Card को यूपीआई में लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार आप चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने भाई को हेल्प करके जाइएगा कि आपका भाई ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के बीच लेके आते रहे।